अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आपको इन बचे हुए पीसेस से डेढ़ से दो साल की बच्ची का फ़्रॉक बताऊंगी, उसकी कटिंग और स्टिचिंग। तो ये मेरे पास पीसीस हैं, ये दो दो पीसीस हैं मेरे पास ये, जिनकी लंबाई इक्कीस इंच है। एक साइड पे प्रिंट है, दूसरी साइड इसकी सादा है। ये देखिए, इसकी लंबाई तकरीबन इक्कीस इंच है। नीचे की तरफ से मैं पैनल्स के लिए इसका निशान लगाऊंगी चार इंच पे।
ये देखिए, यहाँ से इस साइड से भी मैं निशान लगा लूँगी चार इंच पे। दोनों निशानों को इस तरह उठाते हुए यहाँ से हम इसकी कटिंग कर लेंगे। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, अच्छे अच्छे से कमेंट्स भी कीजिएगा। यहाँ से भी कटिंग करके अलहदा कर लेंगे। ये हमारे चार पैनल्स बन गए हैं। इसी तरीके से हम चार और बनाएंगे। दूसरा कपड़ा है मेरे पास, मैं उससे यहाँ से और कटिंग कर लूँगी। इसको ऊपर रख के निशान लगा के इसके बराबर बिल्कुल कटिंग कर लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से हमने कटिंग कर ली है। तो ये हमारे पास चार पैनल्स और बन गए हैं। दरमियान में पैनल के लिए मेरे पास दूसरा कपड़ा है, उससे हम दो पैनल्स उसमें से निकालेंगे, ये वाले कपड़े से। ये देखिए, मैंने निकाल लिए हैं। अब इसके ऊपर हम ये डोरी लगा के सिलाई कर लेंगे साथ जोड़ के पैनल्स के साथ। ये देखिए, मैंने इनको जोड़ लिया है, बैक साइड भी जोड़ ली है और फ्रंट भी जोड़ ली है सारी सिलाई के साथ। और अब हम इसके तीरे की कटिंग करके यहाँ से मैंने ढाई इंच लंबाई रखी है गले की, साढ़े चार इंच मैंने आर्म होल का निशान लगाया है और यहाँ से हम इसकी कटिंग कर लेंगे। ये देखिए, दोनों को रख के यहाँ से तीरे की सिलाई लगा लेंगे। ये तकरीबन डेढ़ से ढाई साल की बच्ची का है। आप बच्चे, कुछ बच्चे वीक और कुछ माशाल्लाह से हेल्दी होते हैं, तो उस हिसाब से आप अपने रख लीजिएगा। ये मैं रेब कपड़ा लगाऊंगी बाजुओं पे और गले पे। दो इंच पे रख के मैंने इसकी बराबर कटिंग कर दी है।
इसी तरीके से ये पट्टियाँ मैं बाजू पे लगाऊंगी और गले पे भी दोनों साइडों पे लगाऊंगी। ये देखिए मैंने लगा ली हैं। अब छोटे छोटे से कट्स लगा लेंगे और इन्हें सीधी साइड की तरफ मोड़ कर सिलाई लगाऊंगी इस तरीके से। ये देखिए, ये देखिए मैंने सिलाइयाँ लगा ली हैं। अब मैं फिटिंग की सिलाई लगा लूँगी दोनों साइडों पे। नीचे से फोल्ड करेंगे यहाँ से। इस कपड़े से मैं इसके ऊपर एक बो लगाऊंगी बना के।
यहाँ से मैं इसकी एक बो कट कट करके बनाऊंगी, तो उसके ऊपर मैंने मोती लगा दिए हैं। ये देखिए बहुत ही प्यारी लुक आई है। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।